आप मसरूफ़ तो नहीं हैं? स्टडी रूम में बाबा कुछ पढ़ने में मसरूफ़ थे जब अम्मी वहाँ दाखिल हुई। बाबा ने उन्हें देखते हुए मुस्कुराकर अपना चश्मा उतारते वहीं टेबल पर रखा और किताब भी पीछे हटा दी। नहीं बेगम, हरगिज़ नहीं। आप कहें, क्या कहना चाहती हैं आप? आपके लिए मैं कभी भी मसरूफ़ नहीं हो सकता। और बताइए, क्या वलीमे की सारी तैयारियां मुकम्मल हो गई या कुछ रह गया अभी भी? उन्होंने उनकी तरफ देखते हुए पूछा था। कहने को तो उनकी पांच औलादें थीं जो अपनी माँ की हर ज़रूरत पूरी कर सकती थी, लेकिन उसामा साहब की अपनी सोच थी। उनका कहना था कि अपनी बीवी की सारी जिम्मेदारी उनकी अपनी है, जो वो अपनी औलाद पर हरगिज़ नहीं डालेंगे। यहाँ तक कि अब भी शादी के तीस साल बाद भी वो अपनी बेगम की हर ज़रूरत की चीज़ खुद लेकर आते थे। यहाँ तक कि उनके वलीमे का ड्रेस भी वो खुद पसंद करके लाए थे, जो कि बेहद खूबसूरत था। कहने को तो उनका बेटा भी अपनी पसंद के मुताबिक अपनी माँ के लिए शॉपिंग करके लाया था, लेकिन उनकी बेगम को वही पसंद आना था जो उन्हें पसंद है, ये वो बहुत अच्छे से जानते थे। जी जी, सारी शॉपिंग हो गई है। वो मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी थी। इन सब बातों से हटकर है मेरी बात, इसीलिए गौर से सुनिएगा और समझिएगा। उनका अंदाज़ बहुत कुछ समझाने वाला था। बाबा उनकी तरफ देखते हुए संजीदगी से सिर्फ हाँ में सर हिला गए थे। इज़ा के बारे में आजकल क्या सोच रहे हैं आप? माशाल्लाह से हमारी बेटी जवान हो रही है, उसको भी तो रुखसत करना है, उसके फ्यूचर के बारे में भी कुछ सोचना है। कुछ सोच रखा है आपने या फ़िलहाल वक्त पर छोड़ रखा है? वो उनकी तरफ देखते हुए पूछ रही थी। फ़िलहाल तो सब कुछ वक्त पर छोड़ रखा है, अभी तो बच्ची है इज़ू, अभी तो यूनिवर्सिटी भी नहीं गई, इसलिए वक्त आने पर देखा जाएगा। लेकिन आप यूँ अचानक ये सवाल क्यों कर रही हैं? क्या आप इस बारे में कुछ सोचने लगी हैं? वो जैसे उनकी सोचों को पढ़ लेना चाहते थे। दामियार के बारे में क्या सोचते हैं आप? मेरा मतलब है हमारी इज़ा और दामियार के बारे में अगर सोचा जाए तो ये कुछ गलत तो नहीं होगा। मुझे तो ये रिश्ता बहुत बेहतर लग रहा है। अगर हमारी इज़ा की शादी दामियार से हो जाए तो मेरे ख्याल में ये एक बहुत अच्छी चीज़ हो जाएगी। हमारी बेटी हमसे दूर भी नहीं होगी और दामियार कोई गैर भी तो नहीं है। वो जैसे अपने दिल की बात उन्हें बताने लगी थी। दामियार, उनको समझ नहीं आया कि वो क्या जवाब दे। दामियार पर भी तो कभी उनकी सोच गई ही नहीं थी। जी हाँ, दामियार ने रिश्ता मांगा है हमारी इज़ू का। अम्मी जान तो कहती हैं कि मैं आपको इस हवाले से मनाऊं, लेकिन जाहिर सी बात है आप बेहतर जानते हैं कि वो कैसा है या उसकी रूटीन कैसी है, और आप ही बेहतर बता सकते हैं कि वो हमारी बेटी के लिए कैसा रहेगा। बस ज़ाहिर तो मुझे इस रिश्ते में कोई ख़राबी नज़र नहीं आ रही। दामियार का घर दामियार घर का देखा भाला बच्चा है और सबसे ख़ास बात ये कि उसके साथ हमारा एक मजबूत ताल्लुक़ जुड़ जाएगा और सबसे अहम बात वो सेटल्ड है, हमारी बेटी के लिए बेहतरीन रिश्ता है। ये नहीं है कि कोई लड़का पढ़ रहा है, पाँच साल बाद पढ़ाई मुकम्मल होगी, फिर कारोबार शुरू करेगा या नौकरी करेगा तो फिर शादी होगी। इतने लंबे चक्करों में पड़ने की हमें भी ज़रूरत नहीं होगी। हमारी बेटी के लिए खुशियाँ दरवाज़े पर खड़ी हैं। आपको क्या लगता है? वो उनकी तरफ देखते हुए पूछ रही थी, जबकि वो जैसे किसी सोच से निकलते एक दफ़ा फिर से उनकी तरफ मुतवज्जो हुए।
बेगम, जल्दबाजी में हम किसी तरह का कोई फ़ैसला नहीं कर सकते। मैं समझ सकता हूँ कि एक अच्छे रिश्ते से आप एक अच्छी उम्मीद लगाती हैं, लेकिन मेरे ख़याल में फ़िलहाल हमें इन सब चीज़ों में नहीं पड़ना चाहिए। हमारे बेटे का वलीमा हो रहा है, हमें फ़िलहाल उसी पर ध्यान देना चाहिए। इसके बारे में हम बाद में बैठकर सुकून से बात करेंगे। मेरे ख़याल में फ़िलहाल हमें इस टॉपिक को बंद कर देना चाहिए और इस चीज़ में सिर्फ आपकी या मेरी मर्ज़ी नहीं चलेगी। माशाअल्लाह से इज़ू के बड़े चार भाई हैं जो उसका भला चाहते हैं, हमें पहले उनसे भी मशवरा करना पड़ेगा। और दामियार के बारे में भी मैंने पहले बहुत कुछ ऐसा सुन रखा है जो हमारे वैल्यूज़ के हिसाब से सूट नहीं करता, लेकिन हमें समझना चाहिए कि उसके पास कोई सही गलत की पहचान बताने वाला नहीं था। कुछ हद तक वो गलत राहों पर निकल गया, लेकिन हमें यह भी सोचना होगा कि हमारी बेटी के फ्यूचर का सवाल है, इसलिए हम सबसे पहले इज़ा के भाइयों से बात करेंगे। मैं बारिक से इस बारे में बात करूँगा, उसकी राय जानने की कोशिश करूँगा, उससे मशवरा लूँगा। उसके बाद हम सोचेंगे कि हमें आगे क्या करना चाहिए। सच कहूँ तो मुझे नहीं लगता कि बारिक इस रिश्ते के लिए राज़ी होगा, क्योंकि बारिक को जब ये पता चला कि दामियार की रूटीन ठीक नहीं, वो अपना बिजनेस तक उसके साथ नहीं करना चाहता था। अब मामला काफ़ी आगे जा चुका है, लेकिन फिर भी हमने इज़ा की शादी के बारे में सोचना है, कुछ मामूली नहीं सोचना कि छोटी मोटी चीज़ों को नज़रअंदाज कर दें। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी बातें समझ आ रही होंगी। वो उनकी तरफ देखते हुए बोले तो अम्मी ने सिर्फ हाँ में सर हिलाया। बेशक वो ठीक कह रहे थे, बेटी के मामले में तो वो भी किसी तरह की जल्दबाजी की कायल नहीं थी। बारिश। अरूश ने हैरानगी से बारिश को देखा। अभी सुबह तक तो ठीक ठाक मौसम था, धूप निकली हुई थी, तो अब अचानक से बारिश कहाँ से होने लग गई थी, वो भी इतनी तेज़ बारिश। हाँ बारिश, यह आज़ाद कश्मीर है मेरी जान, यहाँ बात बात पर बारिश होती है। वो उसके गिर्द बाहों का हिसार बनाते बोली। इज़ू, तुम्हारे हाथ में दर्द हो जाएगा। वो उसका हाथ पीछे हटाते एहतियात कर रही थी। अच्छा बताओ, तुम्हें हमारा एरिया कैसा लगा है? वैसे तो तुम अभी तक घूमने के लिए गई ही नहीं हो कहीं, मैं फिर भी पूछ रही हूँ, बताओ तुम्हें ये इलाका कैसा लगा? वो काफ़ी एक्साइटेड सी होकर उससे पूछ रही थी। तुम्हारा इलाका बहुत खूबसूरत है, इसमें कोई शक नहीं, और मुझे तुम पूरा इलाका भी घुमाओगी? उसने मुस्कुराते हुए कहा। क्यों नहीं मेरी जान, मैं तुम्हें पूरा इलाका घुमाऊंगी, और वैसे भी इलाका घूमने से पहले तो तुम हनीमून पर जाओगी, खुद ही देख लेना। बाकी अगले दिनों में छुट्टियां हो जाएंगी तो मैं भी घूमने चलूँगी, बल्कि हम सब ट्रिप पर चलेंगे, बहुत मज़ा आएगा। वो प्लानिंग कर रही थी, जबकि हनीमून का नाम सुनते अरूश को अजीब सा लग रहा था। वैसे मुझे मेरी बहुत वैसे मुझे मरी बहुत पसंद है। अब थोड़े ही अरसे में वहाँ बर्फ़ गिरना शुरू हो जाएगी तो और ज़्यादा मज़ा आएगा वहाँ जाते हुए। हम सब वहीं चलेंगे, क्या ख़याल है? वो बीच में इबादत को शामिल कर रही थी। फ़िलहाल कोई ख़याल नहीं, अच्छी खासी प्लानिंग हो गई थी, लास्ट मोमेंट पर आकर इनकार हो गया। अब जब तक पूरी प्लानिंग ना हो जाए मैं कोई सुनहरी ख्वाब नहीं सजाने वाली। इबादत ने फ़ौरन कहा। अच्छी खासी रुखसती हो रही थी तुम्हारी इबादत, खुद अपने हनीमून पर चली जाती मरी तो मज़ा ही आ जाता, लेकिन नहीं, तुमने तो अपना पहले इंटर्नशिप कंप्लीट करना था, अपने शोहर को दिखाना था, अपने शोहर को दिखाना था कि भाई तुम वकील हो तो मैं भी वकील हूँ। अब देख लिया गलती का अंजाम। अब ऐन वक्त पर आकर बारिक को कोई ज़रूरी काम निकल आएगा और ज़बर साहब को छुट्टियाँ नहीं मिलेंगी, देख लेना, पिछले साल की तरह होगा इस दफ़ा भी। जोरिश ने नक्शा खींचा था। भाभी खुदा के लिए डराएं तो नहीं, इंशाअल्लाह इस दफ़ा ऐसा कुछ नहीं होगा, इज़ा फ़ौरन बोली थी। पिछली दफ़ा भी उनका प्लान बन गया था, लेकिन फिर एक वक्त पर जाकर इनकार हो गया। वैसे इबादत, तुम्हारे पास तो अभी चांसेस हैं, तुम्हारी एक हाँ की देर है। अरूश और शहीर के वलीमे के दिन तुम्हारी रुखसती हो जाएगी, दोनों एक साथ हनीमून पर जाना अपनी पसंद की जगहों पर। जोरिश उसके पास बैठते शरारती अंदाज में बोली, जबकि अरूश जानती ही नहीं थी कि उसके निकाह हो चुका हुआ है। ये सारी बातें उसके लिए काफ़ी हैरान कुन थी। ये क्या चक्कर है, तुम्हारा निकाह हो चुका है और तुमने ये बात मुझे बताई भी नहीं? अरूश ने हैरानगी से पूछा। हाँ ये राज की बात है मैडम, किसी को नहीं बताती। मैडम किसी को नहीं बताती, इज़ा ने उसकी तरफ देखते हुए कहा तो इबादत ने उसे घूरा। क्या है ना यार, मेरा भाई बहुत हैंडसम है, वो नहीं चाहती कि किसी की भी नज़र उस पर जाए, इसीलिए वो ये राज की बात किसी को नहीं बताती। इज़ा ने उसे मज़ीद तंग किया। अरे अरे इज़ा, ये तुम क्या कर रही हो? तुम अरूश के सामने किसी और की तारीफ़ क्यों कर रही हो? यार शहीर की करो ताकि अरूश को भी सुनते हुए अच्छा लगे, जोरिश ने शरारती अंदाज में कहा तो उसने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाया। नहीं ऐसा कुछ नहीं है, आप जिस मर्ज़ी की तारीफ़ करें मुझे अच्छा ही लगेगा, वो फ़ौरन बोली। अच्छा मतलब हम जिस मर्ज़ी की तारीफ़ कर सकते हैं, शहीर की तारीफ़ करना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, वो मज़ीद शरारती अंदाज में गोया हुई। अरे मुझे क्यों बुरा लगेगा, वो तो शर्मिंदा ही हो गई थी उन सब के बीच में। एक तो बारिश थी, उसे खौफ महसूस हो रहा था, ऊपर से ये सारी लड़कियां मिलकर उसे तंग कर रही थी। चलो लड़कियों, बहुत वक्त हो चुका है, बाहर बारिश तेज़ हो रही है, अपने अपने बिस्तर में घुस जाओ, यहाँ बाहर सर्दी में बैठने का कोई मकसद नहीं, जोरिश ने उन सबको देखते हुए कहा। हाँ चलो अंदर बिस्तर में जाकर बैठते हैं, इबादत मुझे तो बहुत ठंड लग रही है। इज़ा उठकर खड़ी हुई तो इबादत भी उसके साथ ही उठी थी, जबकि अरूश को समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। बारिश के इस मौसम में बिजली कड़कने से और तेज़ बारिश होने से उसे बड़ा खौफ आता था, लेकिन उसने अपना ये खौफ किसी पर जाहिर नहीं किया था और उस वक्त उसे डर लग रहा था। क्या हुआ भाभी, कमरे में छोड़कर आ जाऊँ क्या? उसे यूं ही खड़े देख इज़ा ने शरारत से कहा। कोई ज़रूरत नहीं छोड़कर आने की, ये खुद ही चली जाएगी कि वैसे कमरे में कोई भी नहीं है। मेरा मतलब है आपके शोहर गरामी अभी तक घर तशरीफ़ नहीं लाए, अपने दोस्तों से मिलने के लिए गए हैं, उसकी वापसी ज़रा देर से ही होगी, तुम आराम करो तब तक, जोरिश ने उसे कमरे की तरफ भेजते हुए कहा। कितनी देर लगेगी उन्हें आने में? उसने भाभी की तरफ देखते हुए पूछा। इस मौसम से उसे डर लगता था, कम अज़ कम किसी का सहारा तो ज़रूरी था ही, कुछ कहा नहीं जा सकता। कभी कभी तो बारह से ऊपर का टाइम निकल जाता है, बाद में फिर बाबा उसकी बड़ी क्लास लेते हैं, लेकिन फिर भी वो अपने टाइम का बड़ा कच्चा है, कोई वादा पूरा नहीं करता। अब तुम आ गई हो तो हो सकता है वो अपनी रूटीन बदल ले, जोरिश उसे कमरे तक छोड़ते हुए बोली, जबकि वो सिर्फ मुस्कुरा कर कमरे के अंदर दाखिल हुई। जब ज़ोरदार बिजली कड़कने से वो दरवाजे के साथ जुड़कर खड़ी हो गई। या अल्लाह रहम, जब तक मैं सोती हूँ तब तक ये बिजली वाला सिलसिला ख़त्म कर दे।
वो बेड की तरफ कदम बढ़ाते बिस्तर में घुसी थी, लेकिन डर से उसकी जान निकल रही थी। जी बाबा, आपने मुझे बुलाया था? वो स्टडी रूम में दाखिल हुआ क्योंकि बाबा ने उसे मैसेज किया था कि घर आते उनसे मिलने के लिए स्टडी रूम में जाए। वो उसका इंतज़ार कर रहे थे। वो सीधा उन्हीं के पास आया था। हाँ बारिक बेटा, मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी थी, आराम से बैठ जाओ। उन्होंने सामने कुर्सी की तरफ इशारा किया तो वो सिर्फ हाँ में सर हिलाकर कुर्सी घसीट कर उस पर बैठ चुका था और अब बाबा की तरफ से उनकी बात का मुंतज़िर था। वो बेटा, बात कुछ ये है कि इज़ा के लिए रिश्ता आया। सच कहूँ तो मुझे इस रिश्ते में किसी तरह की कोई बुराई नज़र नहीं आ रही, लेकिन फिर भी मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ कि तुम इस रिश्ते को लेकर क्या सोचते हो, क्योंकि पहले तुम्हारी सोच कुछ और थी और अब तुम कुछ और अब तुम बहुत कुछ समझ चुके हो। जी बाबा, बात तो बताइए ना, मुझे इस तरह से तो शायद मैं आपकी बात समझ ही नहीं पाऊँगा। किस हवाले से आप बात करना चाहते हैं? आप इज़ा के लिए आप इज़ा के लिए किस हवाले से मुझसे बात करना चाहते हैं? किसका रिश्ता आया है बताएं? वो उनकी तरफ देखते हुए पूछने लगा। पिछले तीन चार हफ्तों से इज़ा के लिए दो रिश्ते उनकी नज़र में थे जिनको लेकर वो बहुत कुछ सोच रहे थे, इसीलिए वो जानना चाहता था कि बाबा उन दोनों रिश्तों में से किसकी बात कर रहे हैं। देखो बेटा, पहले दो रिश्ते आए हुए थे, अब एक और आया है जो ज़्यादा काबिल गौर है, क्योंकि एक तो फैमिली के अंदर ही रिश्ता है और दूसरा लड़का सेटल्ड है। उसे कमाने और सेटल होने वाले लंबे चक्करों में पड़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। वो पहले से ही अपना कारोबार सेट किए हुए है। इसीलिए मैं उस रिश्ते पर ज़्यादा गौर कर रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि तुम भी पुरानी चीज़ों को दिमाग से निकाल कर इस रिश्ते के बारे में सोचो। वो काफ़ी सोच समझ कर बोल रहे थे क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि बारिक को गुस्सा आए या बारिक इस चीज़ को लेकर कुछ गलत सोचे जिससे रिश्ते ख़राब हों। जी बाबा, मैं आपकी बात को बहुत अच्छे से समझ आऊँ, बताइए रिश्ता किसका है? वो उनकी संजीदगी को देखते हुए समझ चुका था कि बात छोटी नहीं है, बल्कि बाबा उस रिश्ते को लेकर दिल से रजामंद है। रिश्ता दामियार शाह का है हमारी बेटी के लिए। दामियार शाह ने हाथ मांगा है उसका, उसने अपना रिश्ता डाला है हमारी बेटी के लिए, वो भी अम्मी की तरफ से। अम्मी की ख्वाहिश है कि ये रिश्ता हो जाए। उसका दावा है कि वो हमारी बेटी से मोहब्बत कर बैठा है और वो शादी करना चाहता है। देखो बेटा, मैं तुम्हारी सोच को समझ सकता हूँ। मैं समझ सकता हूँ कि तुम यही सोच रहे होगे कि इज़ा और दामियार की जोड़ी अच्छी नहीं लगेगी क्योंकि दामियार की रूटीन बहुत गलत थी। देखें, अब वो काफ़ी बदल चुका है। तुम खुद अंदाज़ा लगा सकते हो कि उसके काम करने का तरीका बदल चुका है, उसकी सोच बदल चुकी है। आहिस्ता आहिस्ता वो सही और गलत की पहचान कर रहा है और माशाल्लाह हमारी बेटी इतनी काबिल तो है ही कि वो एक भटके हुए इंसान को राह रास्त पर ला सके। देखो बेटा, हमारी बेटी की ज़िंदगी का सवाल है और मुझे इस रिश्ते में किसी तरह की कोई बुराई नज़र नहीं आई जिसकी बिना पर मैं इस रिश्ते से इनकार कर सकूं। और तुम भी पुरानी सोचों को अपने दिमाग से निकाल कर इस रिश्ते के बारे में सोच कर फ़ैसला करो। मुझे बताओ हमें क्या करना चाहिए।
बाबा, मेरे हिसाब से तो आपको इनकार ही कर देना चाहिए। मुझे समझ नहीं आता कि आप ये बात मुझ तक लाए ही क्यों हैं। मेरे ख्याल से आपको इस रिश्ते से इनकार कर देना चाहिए, क्योंकि वो शख्स मेरी बहन के हरगिज़ लायक नहीं है। मैं नहीं जानता वो कितना बदला है, आगे जाकर उसकी रूटीन क्या होगी, लेकिन इतना मैं जानता हूँ कि मेरी बहन के साथ उसका कोई जोड़ नहीं बनता और ना ही मैं अपनी बहन को किसी तरह के इम्तहान में डालना चाहता हूँ। इस उम्मीद पर कि हमारी बहन उसे राह रास्त पर ले आएगी। हम अपनी बहन को किसी इम्तहान में नहीं डाल सकते हैं। मैं मानता हूँ वो सेटल्ड है, अपना कारोबार चला रहा है, उम्मीद है हमारी बहन की हर ख्वाहिश पूरी कर सकता है, लेकिन अब ये भी तो देखें आप कि वो एक अय्याश इंसान है, बल्कि अय्याश ही नहीं, उसके अंदर दुनिया की हर बुराई मौजूद है। मैं इस रिश्ते के लिए कभी राज़ी नहीं हो सकता। मेरी तरफ से इनकार है, बाकी आप बेहतर जानते हैं कि आपने क्या करना है। वो उठ खड़ा हुआ था। तुम जल्दबाजी कर रहे हो, सोच समझ कर फैसला करो। बेटियों के मामलात इस तरह से तय नहीं होते। वो उसे समझाने लगे। बाबा, मैं आपकी बात को समझता हूँ, लेकिन प्लीज़ दामियार नहीं। मैं आंखों देखी मक्खी नहीं निगल सकता। वो मेरी निगाहों के सामने है, उसमें कोई एक बुराई नहीं है और मैं कैसे मान लूँ कि फ़कत एक महीने में उसके अंदर से सारी बुराइयाँ ख़त्म हो गई। बाबा, मैं आपकी बात समझता हूँ, लेकिन प्लीज़ दामियार नहीं। मैं आंखों देखी मक्खी नहीं निगल सकता। वो मेरी निगाहों के सामने है, उसमें कोई एक बुराई नहीं है और मैं कैसे मान लूँ कि फ़कत एक महीने में उसके अंदर से सारी बुराइयाँ ख़त्म हो गई, सिर्फ इसलिए कि वो अमीर है, दौलतमंद है, सेटल्ड है। हम अपनी बहन को उसके हवाले नहीं कर सकते इन चीज़ों की बुनियाद पर। वो अपनी बात मुकम्मल करता कमरे से निकल चुका था, जबकि बाबा मज़ीद कुछ भी नहीं कह सके थे।